अब पूछा जाता है मा तकुलू फी शानी हादर रजुल इस मर्द के बारे में तू क्या कहा करता था पैचानता ये कोने अधिसे पाक प्याता है कि जो दुनिया में मांता था पुगारता था निजबत रखता था तालुख रखता था दुर्दो सलाम भेजा करता था मुहबत के जो तरीखे अवलिया अल्लाह बता है उसको इख्तियार करता था अलगरस मानने वाला वो पैचान लेगा वो पैचान लेगा और कहेगा पूछने वालो ये मेरे नभी मुहम्मद रसुल आल्लाह सली आल्लाह रसुलम है तो फरिष्टे उससे कहते हैं हमको तुझसे यही उम्मी थी कि तू इनको पैचान लेगा अब फरिष्टे उससे कहते हैं अब सोजा पहले मर गया था रो निकल गई थी तत्वीन हो गई थी जिन्दा किया गया सवाल किया गया वो पैचान लिया पैचानने के बाद अब मारा नहीं जाता रो नहीं निकल ली जाती अब कहा जाता है उससे हदिसे पाक में आता है नम कनो मतिल उरूस अब मरता नहीं उससे कहा जा रहा है अब सोजा अब सोता है ख्यामात तक और कैसे सोता है परिष्टे कहते हैं ऐसे सोजा कनौमतिल उरूस जैसे दुल्हन सोती है दुल्हन खुश्बो से मौत्तर होती है पाक साफ कपड़े होते हैं इसके हुसन को निखारा जाता है और सोती है तो दुल्हन क्या करती है सिर्फ उसकी आख बंध होती है दिल जाता रहता है यह दुल्हन का सोना यह है आख बंध करके दिल जाते रहता है दुल्हन को उसके महबूब का इंतजार रहता है तो खबर में इमान वाले को इंतजारे महभूब है फिर हशर में भी इंतजार है लेकिन याद रखें खबर में जिसने पहचान लिया पहली मन्जिल में उसका हशर आसान हो जाएगा अब दूसरा है जो नहीं पहचानने वाला दुनिया में मानता नहीं था वो कैसे पहचाने का उसको भी पूछा जाता है माता खुलूफी शानी हादर रजुल तो जो दुनिया में नहीं मानता था अपनी जान से खरीब नहीं मानता था तोखिर नहीं करता था ताजिम नहीं करता था दुरूद नहीं पढ़ता था सलाम नहीं पढ़ता था बिदत शिर्क अराम कहता था वो कहेगा पूछा जाएंगा मातखुलुविष्या ने दोड़न ये कौन है इंके बारे में क्या जानता क्या प्रजा दुनिया में तो उसकी जबान से निकले गा हाँ हाँ लादरी अफसोस अफसोस मैं नहीं जानता यह कौन है कि अब फरिष्टे उससे कहते हैं हमको तुझ से यहीं उम्मीद थी कि तेरे बारे में हमारे पास यहीं रिकार्ड था कि तो ऐसा ही बोलेगा नहीं पचानेगा जहन्म की गर्म हवा उसकी ख़बर में दाखिल कर दी जाती है अब वो खियामत तक जलता भूनता रहता है और हम ऐसी खबरों पर चादर नहीं चड़ाते ना सरी ऐसी खबरों पर नहीं चड़ाते जो जलते भूनते हैं अंदर आम मुसलिमान के बारे में तहिक से नहीं कह सकते खाते माइमान पर हुआ या नहीं हुआ लेकिन वली के बारे में वली का खातिमा हक यकीनन वह रिसलिएआल्ला को पैचानता है इसलिए वली का उर्स बनाया मना जाता है हर आदमी का नहीं हर आदमी का उर्स नहीं मना बर्स मना जाता है डिसने पैचान लिया वह श्यामत का और दुलहन की तरह सोता रहता है कितनी देर सोना है वह कुछा जाएगा कितनी देरे खबर में सोए तो जिसने हुदूर को पैचान लिया उसकी घड़िया हशर की लंबी महसूस करेगा कब हशर खायम हो कब मेरा हिसाब किताब हो मैंने तो पैचान लिया आखा को मेरे आखा के खत्म में मैं कब जन्नत में जाओंगा इसलिए उसको हशर की मंजिल दूर नजर आती है इंतिजार इंतिजार बहुत शदीद लगता है लेकिन जो नहीं पैचाना उसको हशर बहुत जल्द नजर आजाएगा दूजक की दहिकती आख ख़बर में चुनके देते रहेगी अजाप के फरिश्टे अजाप पहुंचाते रहेंगे अब उसके लिये इसलिए सवाब काम नहीं आएगा दृूद का सवाब नही पहुंचेगा सुर्य इखलास का सवाब नहीं पहुंचेगा सुर्य फत्या का सवाब नहीं पहुंचेगा ये पहुंचना पहुंचाने की जो बात है ये इमान वालों के लिए बेमानों को कुछ नहीं पहुंचता हैदराबाद से विशाल के तौर पर दो दोस्त अच्छी डिग्रियां हासिल करके अच्छी पहले कुछ अर्शा पहले बंबए बहुत जाते थे लोग नोक्रेओं के लिए जाते कच न अकुछ जाब मिल जाता है जो संद्याफ्त बंबए गहीं एक संद्याफ्त को जाब मिल गया वो महिना तनखाल के अपने घर को मन्याडर करने लगा इधर मन्याडर पहुंचता, माबाप उसके लिए कुछ मिठाई, हलवा, कुछ तोफा भेजते इधर पैसे आते उधर तोफा जाता, उधर से भी कुछ आरा, इधर से भी कुछ जारा अब जिसको जाब नहीं मिला, इसको पैसों की जुरूरत थी, पाकिट पिलेरी शुरू कर दिया पकड़ा गया, पकड़ा गया तो, अब इसके पास से इसके माबाप के पास क्या जाएगा, कुछ भी नहीं अखैद है, पुलिस पकड़ी, ना इधर से रुप्या पचा जाता ना उधर से हलवा मिठा आता, इधर से भी कुछ नहीं जाता, उधर से भी कुछ नहीं आता, बिला तश्मी, बिला तमसील, जो जिन्देज रहते हैं खबरों में, उनके लोग, इमान वाले जो इसाले सव सवाब करते हैं, वो सवाब उनको पहुंचता है, और उनकी बारगाहों से फैजान हमारे घर को आता है, इधर से भी कुछ जाता है, उधर से भी कुछ आता है, लेकिन जल्ले भुनने वाला है, उसको पहले ही बिदत कहते हैं, इधर से कुछ भी नहीं जाता, उधर से क्या आएगा यह पाकिट प्लेयर किसम के जो लोग होते हैं ना इदर से कुछ जाता है इवान वाले हैं इदर से इसाले सब्सक्राइब आए मजाराज से हमको फैजान आता है यह वड़ी ट्राफिक नहीं है यह नहीं सब्सक्राइब आपने दूर दराज मुखामात को छोड़कर काम का छोड़कर वली की बारगां में आए हम को क्या मिलेगा नहीं नहीं यह वन वे नहीं है यह तुम उधर से तड़पते हैं तो इसे इतर से अपनी निगाहे करम तुमारे दिलों पर डालते हैं तुम्हारे राश्ते आसान करणी तकलीव दूर शाथी फर्शानिया नतिजामात हो जाते हैं कई हमारे कैसे इसंदगी आफिया थी यहां हमारी आने की हैं जब आस दाखिल हुए गुलामी में आए हर शक्स अपनी अपनी आप वीदि जानता है कि हमारा क्या हाल था हम कितने परिशान हाल कि कि यह मुझीवत में ते कि यह सी-व अम धें किम करते थे कितनी बुराइथ और वाग्व अवलियों से छूट गए यहाथ में हाथ देने की बरकत उसका फैजान हमको मिलता है कि हम कि अव्लिय अल्ला की बारगा में हदिया पेश करते हैं अव्लिय अपने फैजान से सर्फराज फर्माते हैं इस हदीश के इस लव्ल से पुर्ष निकाला गया है कहां लिखा है काई कूर्ष मौनाते उनसे कहना इसका मतलब यह तुम ख़बर में दुल्हन की तरह सोने वाले नहीं तुमारी ख़बर में तो आध बरसने वाली है कितना चुरुका लगता है और हम यखीन लगते हैं कि यखीन हम दुल्हन की तरह ख़बर में सोएंगे यहीं से हम अपने आखाव को मौत से पहले ही याद करते हैं उनसे तौखिर करते हैं और अल्ला ने यहीं फर्माया पुरान मजीद में अब क्या करें इमान लाकर क्या करें तो अल्ला फर्माता है लि तू मिन बिल्लाही वरसुलिही इमान लाओ ल्लाह उसके रसुल पर उसके बाद नमास पड़े नहीं फर्माता है रोजा रखें रॉज़ करें नहीं आमाले सालिया तिलावत यह सब बात की चीज़े हैं इमान लाने के बाद एक काम आरू करना है पुरान कहे रहा है वतुष्जिरूहु वतुवकिरूहु एमान लाने के साथ ही नमाज है अबादते फ़र्ज नहीं होगी फरमाता है एमान ला लिया ना अब मेरे नभी की तौखिर करो अब मेरे नभी की ताजीम करो अब मेरे नभी का अदब करो जब ये तुमारे दिल में उनकी तव्फिर उताजिम आ जाएगी खलमेतों पड़ लिया ला इलाहिद लिया मुहम्मद रसूल दिल में तव्फिर उताजिम जिसके आ जाती है उसके ओपर नमाजें फर्ज़ है हरे एक ओपर नहीं है और बड़ी अफसोस की बात है ऐसी पाबंदी की नमास, इमान नहीं है, नभी की तवखिर उताजीब नहीं है दिल में, तो इमान नहीं है, इमान नहीं है, तो पांच टाइम पड़े, ताहजित गुजारी कर ले, कावे के चक्कर काट ले, कुछ हासिल होने वाला नहीं है, लेकिन जो इमान वाला है, नभी ईसके इमानवालोंपर है जो नभी की तवफिर उताजिम करते हैं इसलिए मैं अक्सर दूसरे मुखामात पर जल्सें में करता हूं एल सुन्नत और जमात पर ही नमास करते हैं किसी और जमाद पर फज्जड़ नहीं उन जमातों तो इमान लाना है कुफर में फसे हुएं सरकार की बघावत में फ़से हुए हैं हौलिया से बुख्ज में फ़से हुए हैं आपको मालूम है? वली से बुख्ज रखने पर क्या होता है? नभी तो नभी हैं वली से दिल में अदावत रखें तो हदीस पाक में है मन आदा लिवलियन फकत आजनतू BILL própria हर्भ हादिश-ynnष्रीат सिया आम हदीष शरीफ हो है biz कि रिवायत कोई सहाबी करते हैं थो 사род रिवायतौि रिवायत है इर्शाथ अर्व visप्रकाषां हIWI is L Hier Gachen नेन वजल्स में आपने दिल ने हमें अदावत रखता ब्हुन को मैं उसको इजाज़त दे रहा हूं की थो मिझे से मुझे सो जन्क कर मला मॉद्धे मुझे अफर 小णा करने मूसलिक तहां। को साभित हो गया हUI कि अपना अपना उ हिसला कर लेना हुअ तो यह है सारा फाइदा एमान वालों को है हम अगर नमाजों की ख़जा करें तो फिर यहां आने का मखस्द क्या है हमारे बुजरगों की कोई नमाज ख़जा नही हुई बलके तहजद गुजारी जो नमाज फर्ज फर्ज नहीं वो भी पढ़ते हैं अलिया लगा चाष्ट की नमाज पढ़ते हैं इश्राख की नमाज पढ़ते हैं अवबीन की नमाज पढ़ते हैं तहजद की नमाज पढ़ते हैं जो गिंती है तहजद की रकातों की वो पूरी करके दिल नहीं भरता मजीद नौफिले पढ़ते हैं राता पिछली रात तो सोते नहीं कि इतने अफसोस की बात है कि हम इस बारगा में आकर भी पिछली रात सोते रहें जिस भुजरुक की निजबत से उनकी घुलामी में है अब पिछली रात हम सोते हुए गुज़ा रहें है आप सोते हैं आप मस्जिद के अंदर देख लो कितने हजरात सोते हैं हिला हिला के उठाना पड़ता है पजर में अरे भाई सोने के लिए निया है यह और बात है मर्ज है पीमारी है दवा खाना है आराम का डाक्टर हुकम दिया है आपको जुरूर रखते हैं मस्जिद में इतने सोते हैं यह सबके सब बीमार नहीं है यह सबके सब अलिल नहीं है यह सबके सब नखाहत वाले नहीं है यह सबके सब जाइफ नहीं है यह सबके सब कमजोर नहीं है कुछ तो हिम्मत करें दादा हजूर खिबला भटपली के पहाड़ पर बारा साल अपनी नीद उड़ सारी नाफिल की कस्रत हाँ कस्रत नाफिल से मिलता क्या है ये भी हदिश खुद से है रिवायत हुदूर फर्माते है अल्ला फर्माता है जो मेरा बंदा नफिल की कस्रत से मेरा खुर्ब हासिल करता है कैसे नाफिल की कस्रत से ज्यादा नफिल पड़ता है तो फर्माता है मैं उस बंदे को जाहने लगता हूं जो नफिल के कस्रत करता है है और नफिल कहते किसे हैं नफिल कहते हैं और टाइमको ज्यादा करने को और और टाइम कब मिलता कि साहब मैं और टामने कर на तो Head of the Department कहेगा पहले ड्यूटी इसके बाद ओर टेम का मुखाम है ओर टेम काम नहीं देता अगर असल ड्यूटी नहीं करे पहले फराइज बाद में नाफिल नफिल के माने ज्यादा करना तो अल्ला फर्मारा जो मेरा बंदा कस्रत नाफिल से मेरा खुर्व एक्तियार करता है इदर से बंदा रुजू होता है उदर से अल्ला की चाहत आती है ये भी वनवे नहीं है इभी टूए है उदर से चाहत इदर से नफिल की कस्रत भी फर्माता है जब मैं पसंद कर लेता हूँ नफिल की कश्रत से बंदे को पसंद कर लेता हूँ तो फरमाता है वो मेरे बंदे को ये मुखाम देता हूँ कि वो नहीं देखता मगर मेरी आँख से देखता है बसर वो नहीं सुनता मगर मेरे कां से नहीं देखता मगर मेरी आँख से किसी चीज को नहीं पकड़ता मगर दस्ते खुद्रत से मेरे हाथ से और यम्शी भीहा फरमाया क्या मतलब मैं मेरे महभूब को पसंद करता हूं कसरत नाफिसे तो मैं उसकी आख बन जाता हूं मैं उसका कांग बन जाता हूं मैं उसकी जबान बन जाता हूं मैं उसका हाथ बन जाता हूं इतने हां तक फरमाया महभबत में यह जब डूबता है मैं उसका पाउं भी बन जाता हूं मैं उसका पाउं बन जाता हूँ वरिजलहुलकी यंशी भी हाँ जिससे वो चलता है मैं वो बन जाता हूँ अल्ला अल्ला ही है लेकिन फर्मारा मैं उसका पाउं बनता हूँ क्या मतलब वली का पाउं बन जाना क्या चीज़ है यह वली की आख बन जाना वली का हाथ बन जाना वली के कान बन जाना वली के आख बन जाना मैं हो जाता हूं मतलब यह है कि वो बंदा बजाहर देखने बें बंदा है बबातिन उससे वजूदे रब तबारों को ताला का इजहार हो रहा है रोशनी फूर्टती है इसका जमीर रोशन रहता है उसकी निगा, मशारिख और मगारिब को देखती है तेतुसरा तक उसकी नजर जाती है इस मुखाम वाले की आले लिन तक देखता है, नजर उठाता है नजर जुकाता है तो जमीन के आखली हिस्से तेतुसरा को देख लेता है हाँ, सब छोड़ के हड़ गए थे ना सब भाग के चले गए थे एक ही मुरीद चोखट को सर लगा के पड़ा रहा उसमाने हारुने रह्मतुल्लाई ताला लेगा उसमाने हारुने रह्मतुल्लाई ताला ले यह सब मुरीद आपको छोड़ के चलेगी ढ़ मेरे हमारा फीर किया दावा कर रहा है हुदाई ही दावा कर लोग से कि नाराज हो गए थे अंनरा तय चैनल त यहलभ कुदा नाराज पास मुझे अवलात बाउलात से कहें मुझे एवलाद दीजे मांगने वाले ऐसे होते हैं आप तो मंगे की श्रूज़ुके की श्रु की को किया आके अधिया है तो आपने का तेरी तकदीर में नहीं है उसी पिराने पिर के पास अपने कहा यह दिया दो दिया तीन दिया चार दिया पांच दिया छे थी और लगे एक ना और थे घब्स पी रहा है खेल रहा है करू रहा ह resisting आड़ा है उसमाने बिलाले तस्वाने चार्णाने देखे ताना दी उनको अवरत क्या है तुम्हारे अल्ला करने नहीं थी ना अवलत तुम बोले ना तखदिर में नहीं है मेरे घौश दिए देखो छे बेटे दिए मेरे को रुष्वा कर दिया एक अवरत के सामने जब आईसी इबादत से तो घंटा मारना बेतर है एक मंदीर में गए दर्वादा बन घंटा मारते खड़े रहे गए घंटा मारते खड़े रहे गए मंदीर बन दर्वादा सारे मुरीदेन भाग गए हमारा पीर यह क्या कर रहा है गंटा बजा रहा है नहीं भाई ऐसा पीर नहीं चाहिए सब छोड़के चले गए उस दर्वाजे को चोकट को सर लगा के से इतना खाजा मुरीदेन चिष्टी एक ही मुरीद पड़े रहे है और रुजू हो गए हो आखाय दो जहां की तरफ या रसुल आल्ला मेरा पीर घंटा बजाए तो मेरा क्या होगा ओ जहा ठर्वाजी खरीबनास की दर्खास पर आखि औ जहां के खड्मों में जुसमाने ँहरूने इसर रखा दरवजा खोले कोई है तो महिन ढदिन चिष्टी है तो छुसमाने हारुoda jetो नहीं पना जानका त्वाफ कर लो तो केखते हैं हव्जूर आज आप्के तुफ़ल देखा मैं तो आपके छक्कर काटेंगा अपने शेयुक भें फनाफिश शेयुक का ये बकाम हैरी मुझा चक्कर काटे है तो पूचा हुजूर ने यह क्या हो रहा है या रसूल आला मुझे रिजुवा कर दिया एक और तो मैंने ऐसा किया तो हुजूर फरमाते हैं वस्मा वस्मा निहारोने से वस्मा काँ से दिये या रसूल आला में यह बोला अल्ला की किताब लाए महफुष्मे रहा है यह नही है वोला कहां तक नजर रहे आपके लिए वस्मा फर्माये नहीं था अब्दु खादर ने अपनी उला ती है उसके शोहर को बुलाते हैं उसे पाप तो मेरी कमर से अपनी कमर लगा के भैट थोड़ी देर कमर को घजदिया बले जा छे उलादे हो क्या अंदाज है उलाद देने का जब चौके तो खरीब नावास खत्मों में शेक्ट के गिरे हुजरु तर्शीफ ले गए तो खरीब ना मैं सब कुछ तुम्हें देदेंगे तुमारी तरफ से हुज़ूराये मेरा मसला लोगया है मैं बिठाये मुझा चिश्तिरमत लाले को अपने सीने में का सब कुछ उनके सीने में डाल दिया है डालके फर्माएं मुझा नीचे देखो देखे ना ऊपर देखो कहा तक नजर तक नजर चले गई अच्छा नीचे देखो क्या दिख रहा है तैस तु सरा देख रहा हूं जाओ मुईनदीन अब तुम कामिल इंसान बन गए यह कह रहे हैं उस्मानिय हारुने मतुल्दालिव अपने शेख से आदमी को कामिल इंसान बना देती है और कामिल इंसान वो है जिसकी नजर जुके तो तह तुसरा देखे नजर उठे तो आर्श मॉल्ला देखे वो कामिल इंसान है अब ना जाने हम कौन सी फेरिस्त में है इंसानियत से हम कितने गिरेवे हैं कितनी दूर है हमें इंसानियत क्यों पैदा नहीं होती हम अपने अंद का खुर्ब ना सिर्फ खुर्ब ना सिर्फ तोखिर ना सिर्फ ताजिब ना सिर्फ अदब बलके अलिया अल्ला के आमाल उनके तरीखे कार को अख्तियार करें इसलिए पिराने पीर फरमाते हैं ये तसवुफ ये सूफी बनते वरा मैं सूफी तू सूफी तसवुफ तो खु तस्वूफ खिलोखाल से हासिल नहीं होता तस्वूफ के लिए भूका रहना पड़ता है खाहशात नफस को मारना पड़ता है तब तस्वूफ हासिल होता है आदमी सूफी बनता है ये खिलोखाल तस्वूफ की बातें कर लेने से कितनी टाप की तस्वूफ की बातें करें कैस गड़ियां कि तिन थिन भिल्के कभी चार थेंब ही घालेते हैं तो कहां से दरश मरेगी हम तो नवस्की परश्ठिश करने वालेज हो गई लेशाब को कुछलना मारना तो घुजब फर्माते हैं वो उसका नाम तसवुफ है इस पर मुदावयमत हो तो बंदा सूफी बनता है यह सूफी साफी आप सुने ना साफी हम दर्ध में आती कप कोई कम्पणी मुसफी बनाती पोई कम्पणी साफी बनाती चलिए साफी ले लिजी यह साफी क्यूंगा रहता है तो खुकॉत को नवस कोमार और भूक हो जाता है यह ओना चाहिए पुझाए तब हमने खुद भूखा रेकर किसी भूख को खिलाया है है कि खुद नहीं पहलेकर अपना कपड़ा किसी नंगे को पहनाया है खुद अपनी खाहिश को रोक कर हमने किसी खाहिश मन की उसकी जरूरत को पूरी किये हैं यह तस्वू लूरे बुजर्जाने दिन में यह चीज़े हैं अपनी जरूरत को रोककर कर हैं मेरे स्येदी मुर्शिद Totally फर्मा दे खर्जा दे ओ अगर किसी वो दो जरूर दो इस म्हर्जाह रेने में देने मैं जल्दी करो लेने में जल्दी मत करो आज तो हम देने से पहले पुछते हैं कब वापस कर रहे हैं भाई फर्माते खर्जा दो और खर्जदार को महलत दो तुम्हारा सवाब बढ़ता रहेगा अल्ला ताला की बारता वाप बढ़ाने का ये भी एक तरीखा है वो बंदा अल्ला का महभूब होता है जो जरूरत मन को महलत देता है तो ये तरीखे हम अपने वज़रगाने दीन के देखें उसको अपनाएं उस पर आमल करें इंशाल्ला ताला तो वो सारी खूब्यां हमारे अंदर पैदा होंगी झाल झाल